हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Neha saxena और मेरे चैनल में आपका बहुत स्वागत है। आज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसको लाइक कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो आज हमारा टॉपिक है कि मूंग मोठ जो अंकुरित होते हैं उनकी गुणवत्ता के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, मूंग मोठ जो होते हैं, अगर हमने उसको इस अंकुरित कर लिया है तो इसके अंदर विटामिन ए, बी, सी और साथ ही साथ में पोटेशियम की मात्रा में भी वृद्धि हो जाती है। तो देखिए, मूंग और मोठ के सेवन से हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला फ़ायदा यह होता है दोस्तों कि जो डायबिटीज़ होती है उस स्थिति में हमारे शरीर में ग्लूकोज का जो लेवल होता है वो बहुत ही अधिक बढ़ जाता है और अगर हम इसका सेवन करते हैं तो वो हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज का लेवल होता है वो मेंटेन रहता है। लाभ देखिए, दूसरा लाभ है कि मूंग की जो दाल होती है अगर वो sprouts कर ली जाती है तो उसमें पॉलीफिनॉल्स की मात्रा अधिक हो जाती है और कैंसर की बीमारियों में भी बहुत ही अधिक फ़ायदा होता है। अगर किसी पेशेंट को कैंसर की डिजीज़ है तो वो इसका इंटेक ज़रूर कीजिएगा और उसमें बहुत अधिक फ़ायदा मिलेगा। लाभ नंबर तीन, sprouts के सेवन से इम्यूनिटी पावर अर्थात रोग प्रतिरोधक क्षमता इंक्रीज हो जाती है क्योंकि इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाया जाता है। लाभ नंबर चार, शरीर की रक्त की विषाक्तता अर्थात टॉक्सिन्स अगर आपकी बॉडीज़ में है या रक्त में होते हैं तो उसको भी साफ़ करने का काम ये करता है दोस्तों। लाभ नंबर पाँच, लंबा खुशनुमा जीवन प्रदान करने में भी इसका बहुत ही अधिक फ़ायदा होता है। लाभ नंबर छः, पाचन तंत्र को मजबूत करने के लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद होता है। लाभ नंबर सात, अर्थराइटिस है, अगर आपको जोड़ों का दर्द है तो उसके लिए भी बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद होता है। लाभ नंबर आठ, एनीमिया, लौह तत्व की कमी हो गई है आपकी बॉडी में, हीमोग्लोबिन लेवल कम हो जाता है तो उस कंडीशन में हमारे शरीर में एनीमिया की डिजीज़ हो जाती है तो उसके निजात पाने के लिए भी बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। लाभ नंबर आठ, बालों को सुंदर बनाने के लिए भी इसका महत्व बहुत ही अधिक होता है। अगर आप चाहते हैं आपके बाल बहुत लंबे घने हो जाएं तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। लाभ नंबर नौ, त्वचा को बहुत ही खूबसूरत बनाने के लिए भी इसका फ़ायदा बहुत अधिक होता है। अगर आप त्वचा को वापस से ग्लोइंग बनाना चाहते हैं तो प्रातःकाल आप इसका सेवन ज़रूर कीजिएगा। और लाभ नंबर दस, अगर आपको किसी भी प्रकार का पाचन तंत्र में प्रॉब्लम हो रही है या फिर आपको ऐसा लगता है कि हमारे शरीर में रक्त का अभाव पाया जा रहा है तो आप इसका सेवन ज़रूर कीजिएगा। Thank you.